वहादसा बही जो लेंसाइड उतने पहले साल बातर फटा था जहां पर 35 लोग मारे थे हां पर मारे थे और टिकेल में आ चुका हूं उत्तर एलवे सोलर में भई टीकेट में को मिल चुकी है दबाँ तीसर वेगे टीकेट आ चुकी है कि मौसम देख आप क्या मौसम हो रहा है वाई साथ में करेंगा रखे हैं आज का व्लोग बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाला है तो पूरा व्लोग टेखना अगे तो छोटा साइड यह बहुत पहुंचे के हां शुकी कि तारादे भी फिर समरेल पेचितोग और शिवला अब यहां से ना आप लोग तारादे भी टेमपल भी जाए ठीक है तारादे दो काई ऐसा घरा चंदर लेंगो वैलकम टू शिम्ला शिम्ला की जो चाहिए वह वह व्लोग में आज व्लोग की शुनात हो रहे है उत्तर रेलवे सोलन से और यह सोलर रेलवे स्टिसन जाने का रास्ता तो चलिए शुरू को तार्श का व्लोग यह है उत्तर रेलवे सोलर जाने का रास्ता वाई सामने दिखाई दे रहे हैं आपको सोलन का रेलवे स्टेशन वाई और यह रास्ता है अभी सुबह के साथ बजे हैं पहले पूछ लेते हैं कोई ट्रेन है कि नहीं है और बात करता हूँ तो बात करता हूँ पिर देखते हैं टिकट हमें मलते के नहीं मलती है शिमला के लिए बात हो चुगी है जो यहां भी स्टेशन मस्टर अपने सर है ठीक है उन्हें ने कहा है कि आपको साड़े साथ बज़े ट्रेन आएगी और टिकट यहां से मिल जाएगी ठीक है है कितने की टिकट मिलती है वह बद घीक है और अब ट्रेन आने वाली है और अब ट्रेन आने वाली और आप लोगो सफर करवाएंगा ट्रेन आ चुकी है और इसमें हम बैठेंगे चलो आगे वाले ट्रेन आ चुकी है चलो तो गाइस यहां पर मेरे को सीट मिल चुकी हो रही है आपका जनलो वाला डिपबा बाई और अभी चलनेवाले है ट्रेन आपके सोलन की रिवेशन से और मौसम बहुत अच्छा हो रहा है भाई सिगनल मिल चुका है और अब ट्रेन चलने वाले है वाई ट्रेन चल पुड़ भी UNDर सोलन से भाई और आजद भीशन सफर करवाएंगे और यह जर्नल डिपा भाइए लोगाइज फाइल ली वही हम पहुंच चुके चंबा घाटर वही जंबागाट से हम थोड़ा पिछे वही मौसम बहुत अच्छा मौसम हो रहा है एक नंबर मौसम हो रहा है वाइज सामरे का मौसम देखो तो यार क्या ही सु आपने करने जा रहा है दी सुद्र और जस्ट हम आपी पहुचने वाले जंबागाट है और सामने आपको दिखाए दे रहा है यह है आपका करोल टीपा भाई और जस्ट अब यह जबागाट से क्रॉस होएंगे यहाँ यहाँ पे फाटक लगते हो बाई दोनों साइड से औ और निखिल वाई हिमाचर के द्वार आप देखर हुए इंटेट इस वीडियो यह आपकाल का शिवर देशल हाई भी है देखो काईस ही तो वाई यह आपको दिखाए दे रहा है यह सोलन हिमाचर प्रदेश भाई मौसम बहुत अच्छा हो रहा है और थनल नंबर 43 आ चुक और ओल्ड मौक आपके यही पर बनती है और शोलन नंबर 1 यहां पर बनती है वई शिराव की फैक्टरी है यह जब अधर अच्छाब की बनी यह गाई जब आपको नहीं बता तो मैंने आपको बता दिया वाई सुबह सुबह का जो निजा रहा होता ना एक नंबर निजा र लगा अभी तक का आगे भी एस अफर बहुत नीशानदा रहने वाला है और सामने है आपका तो गाई अभी हम पहुँचे हैं स्लोगडा में थैके स्लोगडा में हम लोग पहुंच चुके हैं और स्मूधाल से ही जो हाईट है वह हाईट है आपकी पंदरा सो नौ मिटर वा तो पूरा व्लोग तिखना अभी हम स्लोकळा में पहुंचे हैं और तालका-श्म्ला टोरीटेन में हम लोग सफर कराई गा है यानि कि चारो सेट आगो ग्रीन एरिया देखने को मिलेगा बर्साथ का मौसम है और बर्साथ के मौसम है यह फस्त व्लॉग है टोयटरेन का अन पब्लिक डिमांड आप लोग की सबकी डिमांड में हम टोयटरेन का व्लॉग लेकर आगे चुके हैं तो वीडियो को कर दो लाइब यह फ्लॉग कंटागाट के रेलेव दिश्मेर में थोड़ी देर रुकेगी आइटिंक से ट्रेन और बहुती सुन्दर सफर है अभी तक का वाई तो वाइस अब्वाइस आप यह पहुंच चुका एक कंटागाट में अभी तो यह पे रुकेगी ठीक हैं पर कंटा इन वहाला डिपभा है यह बहुत अच्छा है वाई ठीक है सीटे बहुत अची इसकी कमपटेबल है और कंडागाट रेलेशिए से पुधारे में आपका हार देक स्वाकत है भाई आप लोग चाहे नाशता भी कर सकते हैं यहां पर यह रखो बहुती सुन्दर रेल विशेशन है यहां पर आप चाहे नाशता कर सकते हैं कंड़ाट से चल पड़ी है अब भी टोटरेन भाई और अब हम पहुंचेंगे कनो में तर मैं आपको दिखाऊंगा कनो का फूल भी हो बहुत अच्छा पूल है वहां सम बहुत अच्छा हो रहा है और गाइस पहला पूल आते हुए ज्यादा बड़ा तो ही है तो छोटा साही युबर सुन्दूर है भाई है है था शुल नगाए इसे लगजगे है सब जन्ने मौझके में घं़ाई हाँ सुधर नगां ऑपके ट्रेंज जाती हुए राल काश्मऩं सब्सक्राइब को इस सामने छाना थाउन को एक नम्बर नो दो आना यहारा है पाद लोके बीसे हो जारा है आप इस ठाप कोई दिखाएगा आपको भाई कोई भी नी मतायेगा आपको इपर सात हुआ और मॉल सोल में कुछ किस शिरिक से उता है इस त्रहट राधर का सफर है यह सामने को दिखाइए रहे हैं यह एक नो का रेलियो इस्टिशन वाई और बहुत ही अच्छी जगह आए बहुत अच्छा हो रहा है सुपर सुपर का टाइम है आप लोग देख रहे हैं डिकल वाई का व्लॉग और कमेंट करके जुरूर बताये कि आवाज आरी है मिनके नह तो गाइस हम पहुंचें भी कनों में बई ठीक है यह है कनों का रेलियो शेशन बई और यहां पर इसे काम करने वाले वाले उतरता है तो आप अब यह ज़िए थोड़ी दर बाद हम पहुंचेंगे कहां कैथलिगाट बई और कनों के रेलियो शेशन से चल पड़ है अब हर यह सीदल मिल चुक आए मौसम बहुत अच्छा रहा है चार साइड को आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा इस साइड और परसाद के मौसम पहला हो कि वाही आप ही हम पहुंचेंगे हैं मैं दा का है यह शन नहीं परके साथ में तकाई दे रहे नहां को यहां से बिल्कूर उडा को साथ दिखाई देगा जो इस तुर मोसम हो रहा है बहुत ही प्यारा मोसम हो रहा है अगर आप लोग पी अप्रोड़र्रे पीपर करना चाहिए लाटो आप लोग सुपर कर सकते हैं से पिंदेखे लोग करते हैं अब और 55 डा जज़ो छो रहा है बचल कर तरेन पिंदा व्टो-च करवाथ हो देखाई है हाला उकल्कूर बटातो में कियं यह कंछ भाएं तुरह्न है भाई को एल्लेंख कर वा सकते हैं टोय ट्रेन की और पिर आप लोग काल कर और शीमला के बीच में टोय टेन्ड में सफर कर सकते हैं यहां पर बाई ट्रेंट और फिर लोगों रुखेगी यहां पर बाई ट्रेंट और पर चल पड़ेगी यह लोगों यह लिखा ना Catholic Heart Railway Station पदाने में आपका हार्दिक स्वागत है और फिर आप लोग को लेचलनेंगे शिम्ला की तरफ है Catholic Heart से फैनली चल पड़िये आपकी ट्रेंट शिम्ला की तरफ और Catholic Heart की उन्चाइन लिखिये भई आप नहीं लिखिये भई सत्रा सो एक मेटर लिखिये समूद रदल से और कालका शिम्लाट नशल हाई वी आपको दिभाई दिता है यहां से भई और इसके बाद हम लोग पहुंचेंगे सुक्ति तरदेवी पिर समरेल पर चतोग और शिम्लाट तो दखो और और मौजून में यह पहला व्लोग है निखिल भाई है वाजिटिया भाई आप लोग की दिमाड के भाई स्पेशल व्लॉग है तो ट्रेन का आप लोग ने कहा था कि निखिल भाई हमें तो ट्रेन का सफर करना है तो लोग भाई क्याति गाड के बाद हम पहुंचेंगे शोगी में वाई और ट्रेन के स्पेट थोड़ी बढ़ रही है और देवदार के स्पेट से होते हुए हम जा रहे हैं शिम्ला की तरफ वाई यह नजार आए बहुत ही शूदर की तरफ टनल आए रच गहाँ हो रही है जैसे πीड वह वहाँ हो रह nor अरे बरे हो रहे जाए हरए हर चीज आपको अच्छी देखने को बिलेगी सूर्य भगवाण जी भी प्रकढ़ होते हुए हमारे दिये आप लोगों के स्वागत में, हमारे स्वागत में सूर्य पमाद की फ्रकटमते हुए अब हम जा रहे हैं, बार के पेड़ों के पीछ और बीच होते हुए शुबला की तरह इसे बिल्प उस्था साथ में हैं, यह बेखोंगे सुच्छ भी भी है, सुच्छ अब हैं आए, वह प्रेंगे पहुता है ने भी है, इस यह सब्सक्र भी जाओ में भी है पार बिचानल यहाँ से समय मन tomar हैं क्यप पिर यह सरा के दिखाएं यहाँ सुने है आपकी जतलीगाट जतलीगाट ढली टर्णल आपकी चो बंदी ना वहां निचे बंदी यह दखो गई और अब हमें देवदार के पेड़ मिलने शुरू हो चुके हैं यहां से अब जब आपकी हैं अब हम पहुंच जोगी के रेल्वे स्टरिकेशन में और शोगी के रेल्वे स्टरिक सब्सके च्छाखकेशन हम ठाकते के बंस आपको आगे चलके दूँगाट खे के वाइज फैलि हम लोग पहुंचुके शोगी के रेलोशेशन में भाई ठीक है यहाँ पर ट्रेन थोड़ देर रूखेगी और चल पड़ेगी शिम्बला की तरफ ठीक है तो यहां से आप लोग तारदेवी टेमपल भी जा सकते हैं ठीक है तारदेवी टेमपल आपको बहुत से च्कुकि बेस्टरे और जो स्टेशन इसकी जो यह वह अब भी देस्टेंस बहुत ही कम है और यहां से आप लोग भी टेमपल और अबतिशन कर सकते हैं और को होमस्टे और होटलत मिल जाएंग अगर अगर आप लोगों ने यहांपर हमारे साह साथ में चलें अगर आप लोगों नहीं हमारे साहाथ is hier ai हम चेक और आप लोगों के मिल जाएगे और ऑफ चैनल पड़ियर अच्पारन đang हो होटल अवेलिबल है और इसके बाद हम पहुंचेंगे भाई तारादेवी इसे लूशिशिज में देखो तो काई बड़ाई सुनत देना और यहां पर मंदिर है भाई अप लोग तारादेवी टेमपल भी जा सकते हैं यहां से पर दिखाए देरे ने चोटी तो भाई वेड़ा चुकिए एक मिंद आपको वेड़ करना पड़ेगा जो आप फिन पेड़ो को देख लो थोड़ी तेर जो आपको सामने दिखाए देरे ने गाई हब से उन्ची चोटी जहो तारावाता यह आपका तारादेवी टेमपल और यहां आप जा सकते है चोटी के रेलिएशिंस से ठीक है बहुत अच्छा मन्तिर है और यह पे बंढ़ा भी होता है और यहां पे मिल्ला भी लगता है तो तारादेवी टेमपल भी आप चुकिके रेलिएशिंस से जा सकते है असानी से और अभ हमें टीड के पेड़ी तन्वल से होते हुए आप लोग सिर्फ सफर को जोएकर हो भाई बाकी कुछ निकन आपने है और बहुत ही अच्छा है अंदर से विपाई सिस्टम और दूप लगिए यह देख लो और मौसम अच्छा हो रहा है दूप लगिए बढ़िया और साबने आपका शिमला शेहर दो घ्री गरें से होते हुए हम जा रहे हैं और सपनों का शहर अपनों का शर्प बाइब आप लोगों को ने कब सप्र किया था ज्रूर बताए कमेंट करके और साबने मुझे नजना आरा है शिमला शेर भई यह देखो सामने नजरा रहा रहा को शिम्ला शायर यह देखो गाइस ऐसा ख़रा चंदल है देखो पितनी लगा जा यार रात को यहाँ पर लो गाइस भाइली हम लोग पौण चुके हैं तारा देवी रेलिवे स्टेशन वाई यह तारा देवी का रेलिवे स्टेशन वाई और यहाँ पर भी ट्रेन थोड़ी ते रुके कि आपकी और फिर चलेगी है शिम्ला की तरफ और यहां से आप लोग गाड़ी में जा सकते हैं टक्सी करके भी जा सकते हैं और आप लोग प्रेन में जा सकते हैं और यह है शिम्ला शहर जो आपको सामने दिखाएते रहे हैं वेल्कम तो शिम्ला शिम्ला पर दाने में आपका हर्दिक स्वागते और तारा देवी की जो ह मुझतर से मैंने आपको हाइट इसकी बता दी ना 18-44 मिटर है और सामने आपको नजर आएगा शिमला शहर और यहां से आप लोग में रूड को पजासते हैं सामने आपको उपर में रूड है भाई हम पहुंच चुके जदोक में बढ़ाने में अपका हाथ इक स्वागत है इलो जी यहां पे फ्रेंट थोड़ी ते रुके किया आपको मैंने कहा था ना कि ट्रें रुके कि यहां पर थोड़ी ते थोड़ी ते रुक चुकिया और फिर चलेगी यह शिमला की तरफ पर फिर उसके बाद आएगा समरी आप लोग आईज चल पड़ी है वही जटोक के स्टेशन से और अब आएगा आपका वही जटोक वाला पुल ट्रें आपके समरील्स जहां पर 35% वाला पुल आपका शीप पाउडी समरील्स जटोक वाला पुल ही तो धोग होगि रफटार कम होगी ना थो फाइलली हम लोग पहुंच चुगे है प्वे जटोक वाला पुल से जारी आप ज़ी आपसे प्रटल जहां पर हादसा हुआ थ पर इस इस तरफ में देंगे रहे हो आधी वहा था एक जो लेंज स्राइड उतने पील साल बातल फटा था जहां पर 35 मा रहे गातीय स्यों से लेन अधर हीट्स है है स्वास अधर सान घ्राड हो अदिया आजितों से लेहां भीरिग स्प्राइड बातल जाता है इसके बार हम लोग पहुंचेंगे Summer Hill और भी पहुंच जाएंगी हम शुम्ला जो यहां पर हाथसा हुआ था लास्टेयर अगर आपको पता होगा जब भी शुम्ला में बादल फटा था अगरे बार हम आपको पत्ती साल इतना कुछ नहीं हुआ इसाल साथ कुछ ओके बास है वाइस फाइल यहां पौन चुके समरेल में यह समरेल का रेलोड श्टेशन यहां पर काफी सवार या उतर रही है अगर ऑप लुग में सफर कना चुके और लंगोर उन मंकियों से अपने साफधान रहना पड़ेगा आपको कैसे आप सब शबब कर सकते हैं आप लोगों टिकेट को करो ओनलाइन काल का और सिम्ला के वीच में और सुभा मॉर्णिंग में तीन पंताली से शुरू है तो ट्रेन आपकी इनसे साथ आनेना पड़ता है लंग गुरू से ना ऐसे हैं और ट्रेन चल पड़ी समर हिल से और मैं कहा रहा था ने आपको यह आप जुरू टीन चलते हैं यह फिल तो यह था आपका समरील का रेलो सेडेशन ने कि wedi था है लो गाइज हम लोग पूंच है तेंग रेलो फिम्ला के साथा सिम्ला के रेलल कर देशन है यह लोजिक व in वेल्कम टू शिम्ला हमाचे पतेशिन वेल्कम टू शिम्ला की जो चाहिए वो है समुद जल से अठा सट सो दस फिट और यह शिम्ला का रिल्वेयर शेशन भाई तो वेल्कम सभी का गाइस वेल्कम टू शिम्ला है और अब उतरते हैं नीचे ठीक है यह था आपका जनल वाला कोच भाई यह जनल वाला कोच था भाई ठीक है आयूप आप लोगों ने बहुत इंजॉय कि होगा मेरे साथ तो क्या करना वीडियो को करना लाइक चलो पूराना सब्सक्राइब अब नेक् पूरा व्लोग देखना तो चलो आप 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 आप